तो लीजिए दोस्तों, वन बी एच के की डिमांड आप लोगों की हुई ख़त्म। फाइनली आज लेकर के आया हूं मैं एक वन बी एच के रेंटल का एक हाउस प्लान। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे प्लॉट साइज़ की, जिसमें आपका मिल जाता है 25 फीट बाई 50 फीट का, और एरिया की बात करें स्क्वायर फीट में ये 1250 स्क्वायर फीट और गज में 138.89। उसके बाद दोस्तों लेफ्ट में बैक में क्लाइंट का अपना ही ओपन एरिया है। विंडोज़ हम चारों साइड में दे सकते हैं। मतलब क्या है कि 25 बाई 50 से थोड़ा एरिया बढ़ाए। अमूमन हम एरिया ले सकते हैं कि ये आपका इतना एरिया हो सकता है कि 30 बाई 60 का, जिसकी वजह से हम चारों साइड में वेंटिलेशन दे सकते हैं। अभी रेंटल बनाना है, ये हमारी रिक्वायरमेंट है। कितना रेंटल बनाना है हमें, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, एक बेडरूम, उसके साथ में एक टॉयलेट, लॉबी, किचन, एक कॉमन टॉयलेट। कहने का मतलब है कि one B H K, one B H K के हमें टू फ्लैट्स बनाने हैं एट वन फ्लोर। उसके बाद जो स्टेयरकेस है वो ऑब्वियस सी बात है कॉमन रहेगी। दोस्तों फाइनली अभी मैं आपको लेके चलता हूँ डिज़ाइन पर, ध्यान से समझिएगा। तो दोस्तों आप लोग सामने स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको मिल जाते हैं टोटल दो फ्लैट एक फ्लोर पे, वो भी one B H K, one B H K के, जिसमें कि एक फ्लैट आपका ये हो जाता है, उसके बाद दूसरे नंबर का फ्लैट ये हो जाता है। दोस्तों एक सेकेंड, आज के नक्शे में एक यहाँ पर ट्विस्ट मिल जाता है। अब वो ट्विस्ट कौन सा है वो बताऊंगा मैं आपको वीडियो के एंड में। उससे पहले यहाँ पर चीज़ें जानना ज़रूरी है आपके लिए कि जो हमारा एक वन बी एच के का फ्लैट बनाया गया है वो पर्टिकुलर कितने एरिया में बनाया गया है। जैसे कि हम यहाँ पे बात करें, एक यहाँ से लेके ये जो इतना एरिया आपका बन रहा है जिस पर मैं लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, ये देखिए ये इतना एरिया आपका मिल जाता है एक फ्लैट का, ठीक है। उसके बाद उसके अपोजिट आपको सेम टू सेम नीचे दूसरा फ्लैट का एक पोर्शन मिल जाता है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये इस तरह से यहाँ पर ये हो जाता है आपका फ्लैट नंबर दो। और अभी यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि आपके स्क्रीन पर तो मात्र दो ही फ्लैट यहाँ पर दिख रहे हैं, आपने बोला है कि टोटल छः फ्लैट यहाँ पर मिलेंगे, तो वो कैसे मिलेंगे? दोस्तों थोड़ा सा सब्र कीजिए, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ को आपको प्लान समझा देता हूँ कि ये प्लान बनाया किस तरह से गया है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले जैसे ही देखिए यहाँ पे आपकी ये स्टेयरकेस दी है, स्टेयरकेस से चढ़ते हुए आप ऊपर आते हैं तो हम इस वाले फ्लैट के बारे में बात कर लेते हैं क्योंकि ये वाला इसी की तरह सेम बनाया गया। चलिए यहाँ पर दोस्तों देखेंगे ये आपको एक एंट्री पॉइंट मिल जाता है, थोड़ा सा जूम करेंगे। एंट्री करते ही दोस्तों यहाँ पर आपको एक टॉयलेट मिल जाता है। टॉयलेट का साइज आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। टॉयलेट में आपको यहाँ पर एक डब्ल्यू एम मिल जाता है। दोस्तों हमने शॉर्टकट यहाँ पर डब्ल्यू एम लिखा हुआ है, वैसे इसकी जो डब्ल्यू एम की फुल फॉर्म हमने लिखी है वो है वॉशिंग मशीन, ठीक है। उसके बाद एक क्वेश्चन आप लोग मुझे कमेंट करके फटाफट बताएंगे कि टॉयलेट का इसका वेंटिलेशन कैसे होगा, क्योंकि इसके पीछे भी एक और टॉयलेट बना हुआ है जो दिया गया है इस वाले बेडरूम के साथ में अटैच। तो यहाँ पर टॉयलेट का साइज़ काफ़ी अच्छा दिया गया है, इसका वेंटिलेशन तो इस साइड से हो जाएगा, लेकिन इस वाले टॉयलेट का वेंटिलेशन कैसे होगा ये क्वेश्चन आता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। टॉयलेट के जस्ट सामने आपको यहाँ पर एक किचन मिल जाती है। एक पॉइंट यहाँ पर बता दूं, कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो कमेंट करेंगे कि भैया आपने टॉयलेट के सामने किचन कैसे दे दी, ये तो वास्तु के हिसाब से गलत है। तो बता दूं कि आज का नक्शा वास्तु के हिसाब से नहीं बनाया है, सिर्फ ज़रूरत और फैसिलिटीज़ के हिसाब से बनाया गया है। बात करें किचन में एरिया की, आप लोग देख सकते हैं कितनी बड़ी किचन दी गई है। 1 BHK मतलब एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस प्लान यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है। आप लोग देख सकते हैं ये गैस है, ये आपकी सिंक है और ये आपका फ्रिज है। चलिए हम लोग आगे चलते हैं। देखिए कितनी अच्छी यहाँ पे सोफ़ा सिटिंग आपको मिल जाती है। सोफ़ा सिटिंग के सामने लॉबी में ही आपको एक एलसीडी का पॉइंट भी दिया गया है। बैक साइड में आपको यहाँ पर दोस्तों देखिए एक छोटी बैल्कनी भी दी गई है। तो बहुत अच्छा फ्लैट यहाँ पर डिज़ाइन आपको मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर एक बेडरूम मिल जाता है, यानी कि 1 BHK, और बेडरूम में आपको एक अटैच अलमीरा और एक अटैच टॉयलेट। दोस्तों ये होगी हमारे एक फ्लैट की बात इस साइड में। उसके बाद उसके अपोजिट हम यहाँ से आते हैं तो इसमें सेम टू सेम आपका ये एक टॉयलेट अटैच मिल कॉमन वाला है, ये टॉयलेट अटैच है, ये आपकी अलमीरा अटैच हो गई, ये आपका बेडरूम, ये आपकी लॉबी, ये आपका किचन हो गया और ये आपकी फ्रंट में बैल्कनी हो गई। दोस्तों ये तो हो गए आपके दो फ्लैट। अभी दिखाता हूँ मैं आपको हमारे छः फ्लैट कैसे हैं। दोस्तों आप लोग सामने देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पर एक फ्लैट ये रहा, नंबर दो फ्लैट, नंबर तीन, ये नंबर फोर, ये नंबर फाइव और ये नंबर सिक्स। कैसे कैसे हैं थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे। दो फ्लैट एक फ्लोर पर हम बनाएंगे, उसके बाद दो फ्लैट दूसरे फ्लोर पर बनाएंगे और दो फ्लैट हम यहाँ पर बनाएंगे तीसरे फ्लोर पर। तो हो गए दोस्तों हमारे टोटल न छः नंबर ऑफ फ्लैट। अब दोस्तों यहाँ पर मैं एक ट्विस्ट आपको समझा देता हूँ जो मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को बताया था। अगर आप लोगों ने यहाँ पर थोड़ा सा नोटिस किया हो तो ध्यान से देखा हो कि ये जो हमारे प्लान है ये फर्स्ट फ्लोर का प्लान है, ये सेकंड फ्लोर का प्लान है और ये आपका थर्ड फ्लोर का प्लान है। मतलब क्या है कि आपका जी फोर ग्राउंड फ्लोर का प्लान तो है ही नहीं। तो आप लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है कि भैया हम लोग ऊपर कैसे जाएंगे, तो जब तक ग्राउंड फ्लोर का प्लान क्लैरिफाई नहीं होगा तो फर्स्ट फ्लोर का कैसे होगा। दोस्तों ग्राउंड फ्लोर जैसे चाहो वैसे आप लोग देख सकते हो। देखिए यहाँ पर ये इतना area as a one B H K आप लोग दे सकते हो। उसके बाद ये पार्किंग स्टेयर केस का एरिया दे सकते हो। इतना एरिया आप लोगों ने यूज़ कर लिया यहाँ पर, ठीक है। तो इतना एरिया जो हमारे बचा हुआ है इसको आप एज अ पार्किंग दे सकते हो। हाँ, रही बात डिटेलिंग वाला कि उसमें कॉलम वॉलम क्या डायमेंशनिंग वगैरह रहेगी, सारी प्रॉपर डोर्स विंडोज़ के क्या साइज रहेंगे, तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये डिटेल्स चाहिए तो आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरी Contact Details आपके डिस्क्रिप्शन में और आपके सामने भी हैं। और उसके बाद अगर किसी को इस नक्शे की पीडीएफ डाउनलोड करनी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में। उसके बाद दोस्तों एक चीज़ और बता दूं कि ये जो आपका प्लान है ये 1 BHK flats का बनाया गया है। कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जिन्हें two B H K, two B H K flats के नक्शे चाहिए हो। दोस्तों सोचने वाली बात नहीं है, मैं ऑलरेडी दो वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, एक 25 फीट बाई 40 फीट के प्लॉट साइज में और एक आपका 25 बाई 55 फीट के प्लॉट में। जी हाँ दोस्तों, उसमें आपको मैंने, आ, two B H K, two B H K के दो फ्लैट्स बहुत ही अच्छे स्पेशियस साइज में दिए गए हैं। आप लोग के सामने फोटो है, वीडियो का लिंक भी आपको मिल जाएगा, ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों फाइनली आप लोगों को आज का ये हमारा डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं next video. Thank you, bye bye.